Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि RUHS के BSc nursing course और उसके साथ साथ बहुत सारे कोर्सेज के एप्लीकेशन फॉर्म के स्केड्यूल से रिलेटेड है, ठीक है। तो फाइनली जो है RUHS यानी कि Rajasthan university of medical health sciences की तरफ से जो है यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है, ठीक है। तो आज ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन वेबसाइट पर रिलीज हुआ है और इसमें आपको पूरा स्केड्यूल बताया कि किस तरीके से सभी चीजें अभी फ्यूचर में होने वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पर BSc nursing तो है ही, साथ में और भी सारे कोर्सेज हैं जैसे कि आपका बी फार्मा हो गया, डी फार्मा हो गया, जो कि फार्मेसी के बैचलर और डिप्लोमा कोर्सेज हैं, और नर्सिंग में आपका BSc nursing और पोस्ट बेसिक BSc nursing, ठीक है। तो पोस्ट बेसिक BSc nursing उन कैंडिडेट्स के लिए होता है जिन्होंने ऑलरेडी डिप्लोमा किया हुआ है नर्सिंग में, that is called GNM, ठीक है, जो कि तीन साल का होता है पहले। और उसके बाद है पैरामेडिकल कोर्सेज जैसे कि बी आर टी है, बी एम एल टी और बी ओ टी है, ठीक है। और उसके बाद जो है bpt का कोर्स भी, यानी कि जो फिजियोथेरेपी के कोर्स है, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की प्रारंभ तिथि, ठीक है। तो जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, रजिस्ट्रेशन की जो स्टार्ट डेट है वो आपकी 29 मई 2023 है, ठीक है। तो आज जो है ऑलरेडी 24 है और पांच दिन बाद जो है आपके एप्लीकेशन, मतलब चार दिन बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। फॉर्म कैसे फिल करना होगा सारी चीजें मैं आपको डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है लास्ट डेट जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की और एप्लीकेशन फॉर्म की फीस पे करने की वो है आपकी 18 जून 2023, यानी कि 18 जून 2023 रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आप कर सकते हो, क्लियर है। और 19 जून तक जो है आप अपना पूरा फॉर्म कंप्लीट कर सकते हो। और उसके बाद जो है सीपीटी एग्जाम की जो डेट है वो अभी तक इन्होंने नहीं दी है और ये बोला है कि वेबसाइट पर जल्दी ही अपलोड कर दी जाएगी, क्लियर है। तो अब आप ये मान के चलो कि 19 तक, जैसे आप मतलब 18 तक अगर एप्लीकेशन फॉर्म की डेडलाइन यहाँ पर दी है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपके एडमिट कार्ड मतलब 25, 26 या 27 तारीख तक आ सकते हैं। और जहां तक मुझे लगता है कि जो ये एग्जाम है, या तो ये एग्जाम मतलब लास्ट के फाइव डेज में हो सकता है जून के, या फिर जुलाई के फर्स्ट वीक में होगा, इससे ज्यादा लेट यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फिफ्थ जून से लेके सेवन जुलाई के बीच में कभी भी आपकी एग्जाम डेट हो सकती है, आप ऐसा मानकर चलो, ठीक है, क्योंकि सभी जितने भी यूनिवर्सिटीज है सारे एग्जाम्स अपने जून में खत्म कर रहे हैं, तो ये भी हो सकता है कि थर्टीएथ जून से पहले पहले जो है अपना एग्जाम खत्म कर दें। तो आप ये मानकर ही चलो कि 25 के बाद कभी भी आपका एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट हो सकता है, आपको अपनी प्रिपरेशन उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर रखनी होगी, ठीक है। और ये लिखा है कि आवेदन प्रक्रिया केवल ऑनलाइन संपादित की जाएगी, मतलब ऑनलाइन ही सारा प्रोसेस रहेगा। इसकी वेबसाइट इन्होंने दी है R U H S R A J dot O R G, ठीक है।
अब इंफॉर्मेशन बुकलेट जो है अभी यहाँ पर नहीं आई है, ठीक है। तो जब आ जाएगी तो उससे मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दूंगा कि कौन कौन कैंडिडेट्स यहाँ एलिजिबल रहेंगे, अदर स्टेट वाले एलिजिबल होते हैं नहीं होते हैं, फॉर्म की फीस कितनी रहेगी, ठीक है, और eligibility क्या है, क्लास ट्वेल्थ में आपकी कितनी परसेंटेज होनी चाहिए, क्या सिलेबस रहेगा, क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा, ये सारी चीजें मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर दूंगा। और अगर आप चैनल पर नए हो और इसके बारे में अगर आप फ्यूचर अपडेट्स लेना चाहते हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करके उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन होता है नोटिफिकेशन बेल का, उस पर आप उसको प्रेस कर देना, ठीक है, सो that कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो जैसी ही इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, इन्फॉर्मेशन बुकलेट जो है वो रिलीज हो जाएगी, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। तब तक थोड़ा सा पेशेंस रखो, अभी चार दिन है आपके पास, और बाकी अपनी प्रिपरेशन पे ज्यादा से ज्यादा ध्यान दो, ओके। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और कोई डाउट अगर आपके अभी है, लेकिन अभी अगर डाउट है तो अभी मत पूछना, अभी चार दिन और वेट करो, या जब तक इन्फॉर्मेशन बुकलेट नहीं आ जाती वो वाली जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तब उसके बाद बताना अगर आपको कोई डाउट होगा, ठीक है। क्योंकि मैंने अभी कुछ बताया नहीं कि अदर स्टेट वाले एलिजिबल हैं या नहीं, वो सब मैं आपको ऑफिशियली सब जब ब्रोशर में आ जाएगा इन्फॉर्मेशन तब मैं आपको शो कर दूंगा, ठीक है। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, और कोई भी डाउट है तो मतलब इसके रिगार्डिंग या फिर मतलब कोई छोटा मोटा डाउट हो या फिर और किसी एग्जाम के रिगार्डिंग भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.